हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम and welcome to my YouTube family. कैसे हैं आप सब? होपफुली आप सब ठीक होंगे, हम भी सब ठीक हैं। अल्लाह पाक हम सबको ठीक रखे। वीडियो को जी स्टार्ट करते हैं और स्टार्ट आज वीडियो का जो है ना चिकन से ही हो रहा है डायरेक्ट। तो मैंने चिकन को ना वॉश कर लिया है, उसके मैंने पीसेस कर लिए हैं। तो एक बाउल में मैं थोड़ा सा योगर्ट डाल लूँगी, उसके अंदर गरम मसाला है, हल्दी पाउडर, नमक और चिल्ली पाउडर, ज़ीरा पाउडर और धनिया पाउडर, बस यही मसाले डालूँगी। इसके अलावा कोई भी और एक्स्ट्रा मसाला नहीं जाएगा। तो इस तरह से मैं इसको मैरिनेट करके ना दो तीन घंटे के लिए रख दूँगी, क्यों इस तरह बड़ा मज़े का चिकन बनता है, तो आप भी ज़रूर ट्राई करना। हस्बैंड ने जाना था आज फ्रैंकफर्ट, तो उनका उनका कोई काम था ऑफिस का, तो मुझे कह रहे थे अगर आपने जाना साथ तो चलो घर पे, आपने क्या करना है बैठ के खेली नहीं, बच्चे स्कूल थे। तो मैंने कहा था चले मैं मसाला वगैरह लगा देती हूँ चिकन को, तो आके वापसी पे ना जब खाना फिर बनाना पड़ेगा ना तो जल्दी जल्दी क्विकली बन जाएगा, क्योंकि इतना इनको लंबा चौड़ा काम नहीं था। तो बच्चों के आने से पहले ना हमने वापस आना था, तो अब हम रेडी होके निकल पड़े हैं। बच्चों के पास एक्स्ट्रा एक चाबी तो है घर की, लेकिन ये था कि मैंने कहा चले मैं उनके आने से पहले आ जाऊं, क्योंकि आके मैंने लंच भी बनाना था, क्यों बच्चों के लिए खाना जो ना आने से पहले रेडी होना, क्योंकि उनको भूख लगी होती है। माशाल्लाह लेके जाते हैं लंच हल्का फुल्का सा, लेकिन आपको पता है कि इतनी बेचारों ने एफर्ट करनी होती है सारा दिन, तो फिर आते आते भूख बच्चों को लग जाती है। तो फ्रैंकफर्ट हम पहुंच गए थे। इतनी लंबी चौड़ी ना आज वीडियो नहीं बनाई, तो आज सारी जो जिम्मेदारी ना उन्होंने अपने सर पे ली हुई है कि आपने <laughs> वीडियो नहीं बनानी, मैंने खुद ही बनानी है। तो मैं ना आराम से खड़ी थी पीछे और यही आज सारे ना क्लिप ले रहे थे, इन्होंने सारा फिल्म किया इधर से। तो आज टोटली जो है ना इनकी ज़िम्मेदारी है, इन्होंने मुझे आज फ़ारग किया था कि आज मैं बाहर की सारी वीडियो मैंने बनानी है। मैंने कहा चलें ठीक है, आज आप ही ये काम कर लें। तो इधर भी फ्रैंकफर्ट में इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स हैं, कोई छोटी नहीं। आप आ जाएं फ्रैंकफर्ट में देखें आके, तो नीचे से अगर आप ऊपर देखते हैं ना तो सच्ची आपकी जो है ना नज़र घूम जाती है बंदे की। तो मुझे तो फ्रैंकफर्ट में जब भी जाती हूँ ना तो इतनी मुझे पता नहीं क्या होता है, वो जो नीचे ट्रेन स्टेशन पे जाते हैं इतना रश होता है, तो मेरे तो सच्ची उधर दिमाग को कुछ होता है, मैं कहती हूँ मैं फ़ौरन से पहले यहाँ से निकल जाऊँ। तो इतना रश है उधर फ्रैंकफर्ट में, बहुत ज़्यादा रश होता है। तो बंदे को ना जिधर बंदा रहता है उधर फिर यूज़ टू भी हो जाता है, उधर बंदे को सुकून भी मिलता है। तो जब मैं आती हूँ वापस तो मुझे फिर सुकून मिलता है आके कि शुक्र है वहाँ से आ गए। तो काम वगैरह जो इन्होंने करना था अपना कर लिया है, तो जल्दी जल्दी हो गया, शुक्र है हम टाइम पे गए थे, टाइम पे काम जो ना ख़त्म हो गया इनका। तो अब हम जा रहे हैं घर वापस और जो वेदर है ना काफ़ी अच्छा है, तो नॉर्मल सा ही था, ना इतनी सर्दी है ना इतनी गर्मी है, बस कह लें कि अब जो भी वेदर है उसको आगे इंजॉय करना है। तो सर्दी वाले दिन जो है ना गुजर गए।
तो अब मैं जाके घर ना जल्दी जल्दी से खाना बनाऊंगी। इन्होंने मुझे रास्ते में कह दिया था कि आज मीठे में ना आपने ज़र्दा बनाना है। मैंने कहा चलें ठीक है जी, ज़र्दा चावल बना लेंगे और फरमाइश कोई कर दी और भी कुछ रह गया है। तो अब जाके दो काम करने पड़ेंगे। पहले तो मुझे था कि मैंने अकेला चिकन ही बनाना है तो साथ रोटी बना लूँगी, तो मुझे कह रहे थे कि चलें कोई बात नहीं, नान बाहर से ले जाते हैं तो चावल आप बना लेना, आपका एक जो काम है ना वो ख़त्म हो जाएगा, रोटी नहीं बनाना पड़ेगी। मैंने कहा चलें ठीक है फिर ऐसे कर लेते हैं। तो फिर हम जाते अब घर जा रहे थे तो वापसी पे फिर हमने नान ले लिए उधर से। मैंने कहा चलें ठीक है साथ ही लेके चलते हैं, क्योंकि फिर दोबारा चक्कर लगना था तो बच्चों ने आना था तो उन्होंने तो खाना खाना था, खा आते वक्त तो उनको भेजना नहीं था बाहर। तो इधर आ गए थे हम बानहॉफ पे और अब नीचे जा रहे हैं। तो मैं आज पीछे पीछे हूँ, आज यही आगे कैमरा पकड़ के ना, फ़ोन पकड़ के <laughs> तो बना रहे हैं सारी वीडियो जो है। तो मुझे ना जब मैं देखी है मैंने वीडियो सारी एडिटिंग वगैरह हर चीज़ कर ली, तो मुझे कहता है देखा ऐसे वीडियो बनाते हैं, आपको तो बनानी नहीं आती, बहुत ज़्यादा कैमरा हिलाती हूँ। मैंने कहा हाँ जनाब, अब आज आपने बना ली है तो आपकी ठीक है, मेरी तो सही नहीं होती डेली। तो इतना रश लगा होता है इधर भी, भाग दौड़ लोगों की है कि किसी की ट्रेन ना गुजर जाए। सच्ची इधर आके भी बड़ी टांगें थकती है, तो गाड़ी भी बंदा जाए सुकून से, लेकिन यह है कि ट्रेन का अपना मज़ा है। तो ये है कि कभी कभी बंदे को एंजॉय भी करना चाहिए बसों पे, ट्रेनों पे। इधर ज़्यादा वैसे जितने भी लोग हैं ना वो ज़्यादा ना ट्रेन पे सफ़र करना पसंद करते हैं, गाड़ियों पे जो है ना लोग कम ही निकलते हैं। लेकिन यह कि पार्किंग का बहुत ज़्यादा मसला फिर हो जाता है, उधर जाके बंदा इतना परेशान हो जाता है कि किधर गाड़ी खड़ी करे किधर ना करे। तो इतना टाइम उधर घूमते घुमाते ही लग जाता है, जगह ढूंढते कि गाड़ी खड़ी करने के लिए जगह ही नहीं मिलती। हम गए थे एक दिन एक्शन मार्केट में, जो मैंने पिछली वीडियो डाली, तो सच्ची आप यकीन करें कि हमें पौना घंटा लग गया, हमें पार्किंग नहीं मिल रही थी वहाँ पे। तो इतना हमारा टाइम वेस्ट हुआ। तो मैं ना इनसे कह रही थी, मैंने कहा इससे अच्छा था हम टिकट लेके बस पे ही आ जाते, जल्दी जल्दी फारग हो जाना था। तो बच्चे घर पे थे उस दिन, तो नाश्ता जो है ना हम हल्का फुल्का करके निकल आए थे, सो रहे थे बच्चे। मैंने कहा चलिए मैं आके ना नाश्ता बना लूँगी। आप यकीन करें इतना टाइम हो गया था उधर, पार्किंग नहीं हमें मिल रही थी। तो इधर पार्किंग का जो है ना बड़ा ज़्यादा इशू है। तो ये देखें जी हम पहुंच गए हैं और बाहर से इन्होंने सारी वीडियो जो है ना खुद ही बनाई है। तो घर आ गई हूँ और पैन मैंने आते फ़ौरन ऊपर जो है ना चढ़ा दिया, ऑयल डालूंगी और लहसुन अदरक मैंने ना पीस के, तो इसको बस थोड़ा सा मैं ब्राउन कर लूँगी। तो प्याज तो इसमें मैं चिकन को अच्छी तरह से पहले थोड़ा सा भून लूँगी, फिर डालूँगी। प्याज मेरे पास ना ऑलरेडी जो मैंने फ्राई करके ना तो रखा हुआ था फ्रीज़र में।
ये कढ़ाई ना थोड़ी सी डीप नहीं है, बस इस तरह चम्मच चलाना ना इसमें बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो मुझे अब कहीं मिलेगी ना ज़रा थोड़ी सी बड़ी और डीप सी तो वो लूँगी। सालन उसमें फिर जो, जो है ना अच्छा बनता है। इसमें फ्राई वगैरह आप चीज़ें कर सकते हैं, फ्राइंग के लिए ये रख लूँगी फिर मैं। तो मुझे थोड़ी सी ना दिक्कत हो रही थी इसके अंदर चम्मच चलाने में। तो प्याज मैंने इसके अंदर डाल दिया, थोड़ा सा उसको मैंने कर लिया था, हल्का सा ना पानी उसका खुश्क किया, ज़्यादा नहीं। तो साथ ही मैंने टमाटो पेस्ट डाल दिए। बस इसको थोड़ा सा ऐसे ऊपर नीचे करूँगी तो ढक्कन दे के इसको तो एक साइड पे <laughs> रख दूँगी, ये अच्छी थोड़ा सा कुक हो जाएगा तो फिर इसकी मैं करूँगी बुनाई। साथ ही मैंने ना चावल बनाने के लिए पानी भी रखा था ऊपर और उसके अंदर मैंने फूड कलर डाल दिया, साथ मैंने जायफल जवत्री, इलायची, दालचीनी, लौंग डाल दिए। तो जब अच्छी तरह से इसका पानी जो है ना पकेगा ना तो काफ़ी इसको दस मिनट तक पक, पकता रहेगा ना पानी, इसका बड़ा फिर असर निकलता है और चावल उतने ही मज़ेदार बनते हैं। तो चिकन को, को भी मैंने अच्छी तरह से इसकी भुनाई कर ली है, आप देख लें ऑयल जो साइडों पे आ गया। थोड़ा सा मैं पानी डालूंगी ताकि जो इसकी ना थोड़ी सी ग्रेवी बन जाए, क्योंकि नान के साथ जो है ना बिल्कुल भी ड्राई वाला जो है ना वो नहीं फिर खाया जाता। तो चावल मैंने डाल दिए इसके अंदर। और ये वाले जो मैं चावल लेके आई ना, इसको सच्ची इतना टाइम ये लेते हैं ना गलने के लिए, पता नहीं जैसे वो अजीब से चावल मुझे लगते हैं। वैसे लंबे चावल बासमती चावल हैं, लेकिन थोड़ा टाइम लेते हैं। हालांकि मैंने आधा घंटा पहले इनको भिगो दिया था। तो अब मैं इसका ना जो शीरा तैयार कर लूँगी, घी मैंने डाला इसके अंदर और साथ ड्राई फ्रूट डाल के ना इनको थोड़ा सा मैं ना हल्का सा ना रोस्ट कर लूँगी। जिस भी आपने कप से या कप या ग्लास जो भी आप यूज़ करते हैं तो उससे चावल जो लेते हैं उसी के साथ आपने चीनी की मेजरमेंट कर लेनी है। तो मैंने ना तीन कप चावलों के लिए थे तो दो कप मैंने डाले हैं चीनी के। मुझे ना थोड़ा मीठा आज ना कम लग रहा था चावलों में, इसलिए कि ये चीनी जो है ना बारीक है, पाकिस्तान की चीनी थोड़ी मोटी होती है तो उसका हिसाब और होता है। तो ये मैं अगर अढ़ाई कप डालती ना तो फिर चीनी बेस्ट होनी थी थी ठीक, लेकिन थोड़ी ना मुझे कम लगी थी। बच्चे भी कह रहे थे मामा आज मीठा थोड़ा कम लग रहा है चावलों में, क्योंकि जर्दे में थोड़ा मीठा हो ना तो फिर ही मज़ा आता खाने का, फीका फीका क्या खाना उसका। पानी डाल के ना इसको थोड़ा सा मैंने इस तरह ना इसकी चीनी वगैरह मिक्स हो गई, शीरा जो रेडी हो गया है। कोई तार शार नहीं मैं इसकी बनाती, बस थोड़े से बबल आ जाएं तो चीनी तो ऑलरेडी ये बारीक ही होती है, जल्दी से मेल्ट हो जाती है। तो केवड़ा एसेंस है, केवड़ा वाटर है ये, सॉरी, तो ये मैं लाजमी डालती हूँ क्योंकि इसके बगैर जो है ना चावल जो है मज़े के नहीं लगते। फिर बिल्कुल आपको ना देख के चावलों का ना जो जायका आता है, तो ज़रूर आप ना ये केवड़ा वाटर जो है ना थोड़ा सा डाल दिया करें, तो इसके साथ जो है ना चावलों में खुशबू बड़ी ज़बरदस्त आती है। तो चावल डन हो गए, अब मैं फौल लगा के ना इसको दम पे रख दूँगी।
दस मिनट तक इसका जो ना, अगर आप इसको दम पे रखते हैं ना तो बड़े मज़े के ये हो जाते हैं। तो अगर आपने ज़्यादा रखना है कि नीचे से रेड करने हैं चावल तो फिर थोड़ा टाइम ज़्यादा दे दें। तो चलें जी, मैं अब नान की ना जो कटिंग कर लूँ, नान जो लेके आए हैं तो ये देख लें इतने बड़े बड़े नान होते हैं इधर और बड़े मज़े के होते हैं ये वाले जो हैं। तो ठंडे हो गए थे, काफ़ी टाइम हो गया था। मैंने कहा चलिए मैं इनके पीसेस बना के, तो मैंने ओवन को ना गर्म करने के लिए रख दिया था। मैंने कहा चलिए मैं इसके अंदर ट्रे में ना डाल के रखूँगी तो ये गर्म हो जाएंगे। तो बड़े ज़बरदस्त हो गए थे ये। और चिक चिकन के साथ ना इस तरह ग्रेवी वाले चिकन के साथ खाने का बड़ा मज़ा आता है। तो सालन भी डन हो गया, चावल भी। तो आज है मोस्ट वेलकम, आए हमारे साथ खाना एंजॉय करें। अब हम खाएंगे अपना खाना। तो चावलों की और जर्दे की फ़ाइनल लुक देखते तो मैंने अंडे भी ऊपर काट के थोड़े से डाल दिए थे। बड़ा मज़े का सारा कुछ बना था। तो चलें जी, मेरे चैनल को आपने ज़रूर सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना और कमेंट्स करना तो आपने बिल्कुल भी नहीं भूलना। इंशाल्लाह मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में एक नए व्लॉग के साथ, एक नए कंटेंट के साथ। अल्लाह हाफिज़।